Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक makeup foundation का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। ये जो makeup foundation है ये Blue Heaven का waterproof makeup foundation है गाइस, spf के साथ आता है। एंड इस foundation को मैंने जो है नायका पर से ऑफर में परचेज किया था। ये काफ़ी affordable प्राइस का मुझे एक waterproof makeup foundation लगा। इसका जो प्राइस है जस्ट ओनली सेवेंटी फाइव रुपीज़ है एंड ये मुझे ऑफर में सिक्सटी फाइव रुपीज़ समथिंग में कुछ मिला था, सो मैंने इसे परचेज कर लिया था बिकॉज ये spf के साथ था एंड spf वाले प्रोडक्ट मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। इंडिया का वेदर आप लोगों को पता ही है, हमेशा धूप के वजह से जो है टैनिंग की प्रॉब्लम होती रहती है, तो spf प्रोडक्ट हमारे स्किन के लिए बेस्ट होता है। इसलिए मैंने इस foundation को परचेज किया था। अगर मैं इसकी पैकेजिंग की बात करूँ तो इस तरह की ब्लैक कलर की ट्यूब टाइप पैकेजिंग है, गोल्डन कलर का कैप है, नॉर्मल पैकेजिंग है, इतनी भी अट्रैक्टिव नहीं है बट ठीक है, जैसे नॉर्मली होती है। एंड ये जो मैंने शेड परचेज किया है, शेड है नेचुरल। एंड मैं आपको बता दूं कि जो अदर्स foundation होते हैं जिसमें अलग-अलग शेड्स अवेलेबल होते हैं, बट इस foundation में ऐसा बिल्कुल नहीं था। इसमें सिर्फ दो ही शेड अवेलेबल थे, एक था नेचुरल एंड एक अदर शेड था जो है नेचुरल परचेज किया मेरे स्किन टोन के अकॉर्डिंग। एंड इसकी जो प्राइस जैसे कि मैंने आपको बताया सेवेंटी फाइव रुपीज़। सेल्फ लाइफ की बात करूँ तो इसकी सेल्फ लाइफ जो है हमें तीन साल की मिल जाती है। ये सभी चीज़ें जो है मुझे इस foundation की बहुत अच्छी लगी। नाउ इसके पीछे जो है इसके फीचर्स लिखे हुए हैं कि ये किस हद तक वर्क करता है foundation. So this foundation is easy spreading, water resistant, non oily and enriched with aloe vera, improve natural skin texture, control sebum to give your facial skin and flawless matte finish all day long. इस foundation के पीछे जो कुछ भी फीचर्स मेंशन किए गए हैं, आई एग्री बिकॉज ऑफ के ये easily blend हो जाता है एंड नॉन ऑयली है, ये सारी बातें इस foundation में है। बट अगर मैं पर्सनली इस foundation के रिजल्ट के बारे में बताऊं आपको तो मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। बट इसे मैंने, इस foundation को मैंने परचेज तो कर लिया, वन टाइम यूज भी किया है, बट मैं इसे दोबारा यूज नहीं करने वाली हूँ, ना ही किसी को यूज करने के लिए देने वाली हूँ, बिकॉज इसका रिजल्ट मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। पहली बात मुझे इसका माइनस पॉइंट ये लगा कि इसका टेक्सचर, अभी मैं आपको इसका टेक्सचर भी ओपन करके बता दूंगी, इसका टेक्सचर मुझे अच्छा नहीं लगा। यहाँ पर मेंशन किया गया है makeup foundation है गाइज ये, तो makeup foundation के लिए जो है हमें एक फुल कवरेज foundation की नीड होती है। बट ये बिल्कुल भी फुल कवरेज नहीं है, बल्कि ये मेरी स्किन टोन को और भी ज़्यादा डार्क बनाता है। तो नेचुरल ही मुझे इतना अच्छा नहीं लगा एंड मैं इसे दोबारा तो परचेज नहीं करने वाली हूँ। एंड अभी मैं आपको इसका टेक्सचर भी बता देती हूँ गाइस। पहली बात तो ये इस तरह के ट्यूब में आती है एंड इसका जो टेक्सचर है, जैसे कि आप देख सकते हो, बिल्कुल रनी है, लिक्विडी टेक्सचर है। कोई बात नहीं, होते हैं foundation लिक्विडी, बट आप इसका शेड का कलर देख सकते हो गाइस, बिल्कुल ऑरेंजी शेड है। जस्ट लाइक अगर हम जो डार्क सर्कल्स वगैरह को हाइड करने के लिए जो कंसीलर वगैरह का यूज करते हैं, उस तरीके का ये शेड है गाइस। एंड आप देख सकते हो, जी हाँ, ये जो है बहुत ही स्मूथ इसका टेक्सचर है, easily blend भी होता है, बट मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं आया। आप शेड देख सकते हो किस तरीके से ये एक makeup foundation लग रहा है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आया ये foundation. ऑरेंजी ऑरेंजी सा शेड है एंड अब्जॉर्ब होने में, ब्लेंड होने में काफी ज्यादा वक्त लगाता है। अनइवन जो है स्किन टोन लगने लगती है। जस्ट लाइक अगर इससे अप्लाई करने के बाद मेकअप करते हैं तो दूर से ऐसा लगता है कि बहुत कुछ फेस पर अप्लाई किया है, बहुत कुछ फेस पर पोता गया है। सो, मैं इस foundation के लिए आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगी। देख सकते हो आप मेरी स्किन टोन एंड foundation का टेक्सचर एंड कलर। फ्रेग्रेंस की बात करूं तो अदर foundation के अकॉर्डिंग थोड़ी स्ट्रॉन्ग है, थोड़ी इरिटेट कर सकती है गाइस। एंड इसके सारे इंग्रेडिएंट्स वगैरह सभी कुछ यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। 50 एम एल इसकी क्वांटिटी है एंड सेल्फ लाइफ तीन साल की जैसे मैंने आपको बताई। एंड I hope so के आज का ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा हो। एंड इस foundation से रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ सकते हो। सो गाइज, अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा एंड यूजफुल लगा तो please like this video and subscribe to my channel. Thank you, bye, take care.